Gharelu upay में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि चाय पीने से हमारे शरीर को क्या नुकसान होता है। अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आगे तक देखते रहें, अंत तक देखते रहें, ताकि आप भी जान जाएं कि चाय पीने से क्या नुकसान होते हैं। चाय जो आप बनाते हैं ना, उसमें चाय से ज़्यादा नुकसानदायी उसकी चीनी होती है। ये जो sugar है ना, चीनी का चाय के साथ कोई भी मेल नहीं है। अगर आप चाय पी रहे हैं तो वैसे तो मत पीजिए, क्योंकि आपके तासीर के अनुकूल भी नहीं है ये। चाय के जो केमिकल है ना, वह भारत के लिए उपयोगी नहीं है, युरोप और अमेरिका के लोगों के लिए अच्छी है, क्योंकि जो हमारा देश है वो गर्म देश है और वहाँ का देश ठंडा देश है। फिर भी अगर आप पी रहे हैं, मानते हैं कि मानते हैं ख़राब है लेकिन आदत हो गई है, तो एक तरीका बता देता हूँ आपको। वो तरीका ये है कि चीनी की जगह गुड़ का चाय पीजिए। क्यों पिए वो समझ लीजिए आप। गुड़ जो है ना, क्षारीय होता है और चीनी अम्लीय होता है। चीनी जब डिसइंटीग्रेट होता है तो अंतिम परिणाम में वह एसिड के रूप में ही है, और गुड़ जब डिसइंटीग्रेट होता है तो वो अंतिम परिणाम में क्षार के रूप में होता है। पेट में वैसे तो अम्ल ज़्यादा है और सुबह के समय और भी ज़्यादा होता है, और उसी समय हम चीनी मिलाई हुई चाय को पी लेते हैं तो एसिडिटी, एसिड बढ़ जाता है, जिसके कारण एसिडिटी होने लगती है। तो बेहतर है कि आप चाय पिए तो गुड़ वाली चाय पिए। अगर गुड़ वाली चाय जब पिएंगे तो दूध आप उसमें नहीं डाल सकते हैं, क्योंकि दूध फट जाएगा। दूध और गुड़ की दोस्ती नहीं है, इसलिए दूध फट जाता है। तो फिर बिना दूध का चाय पिएं तो आप काली चाय पी लीजिए। गुड़ डालने के अब काली चाय में जो है उसमें गुड़ डाल के ही पीजिएगा। और मेरी छोटी सी बात अगर आप मान लें तो काली चाय अगर आप गुड़ डालकर पी रहे हैं तो उसमें थोड़ा सा नींबू का रस डाल तो ये न्यूट्रलाइज हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, नींबू का रस एसिड वाला होता है और गुड़ का रस क्षारीय होता है। तो गुड़ तो गुड़ मिलाई हुई चाय में अगर न्यूट्रलाइज करना है तो थोड़ा सा नींबू के रस को भी डालकर चाय को पिए, ठीक है। लेकिन आपको पीने से पहले अपनी, आप जब इस चाय को पिए उससे पहले पानी ज़रूर पिए, वो नियम, ये नियम बिल्कुल भी ना भूलें। गुड़ वाला चाय तो क्षारीय आया तो थोड़ा सा नींबू भी उसमें डालकर न्यूट्रलाइज कर लेते हैं। और अब जब आप इसको न्यूट्रलाइज करके नींबू और गुड़ की चाय पियेंगे ना, तो बिना किसी दुख और तकलीफ़ के भी आप रहेंगे। और अगर आपको बन पाए तो आप हरे पत्ते की चाय पिए। जी हाँ, ये जो चाय आती है ना बाज़ार में टीस्पून, ये आपके लिए अच्छी नहीं है। आपके हरे पत्ते वाली चाय मिल रही है तो आप कम से कम इतना ज़रूर फ़ायदा है कि वो एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी वाली है, क्योंकि हरे पत्ते में सीधे, हरे पत्ते को सीधे निकालकर सुखाकर आप चाय बना रहे हैं तो वह जो सूखी वाली चाय है उससे तो बेहतर ही होती है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आप जान गए होंगे कि चाय पीने से हमें क्या नुकसान होता है, एसिडिटी क्यों होती है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो तो मन में तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछना ना भूलें। और अगर आपके मन में, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल gharelu upay सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे तुरंत सब्सक्राइब कर लें। आगे भी हम आपको ऐसे ही इंपॉर्टेंट जानकारियाँ देते रहेंगे। तो दोस्तों, हमारा यूट्यूब चैनल gharelu upay ज़रूर ज़रूर तुरंत सब्सक्राइब कर लें। देखिए मत, नीचे रेड कलर का एक बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, ऐसे ही एक्साइटिंग टॉपिक के साथ।